Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, और वो है CCTV camera के जो फुटेज होते हैं, जो Video Quality होती है वो इतनी ख़राब यानी लो क्वालिटी की क्यों होती है, तो इसके पीछे क्या रीज़न है, ये सारे एकदम आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में हम अभी एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो CCTV camera की अगर बात करें तो बहुत टाइप के CCTV camera होते हैं, डोम टाइप होते हैं, कुछ बुलेट टाइप होते हैं, कुछ वायरलेस होते हैं, कुछ नेटवर्क कनेक्टेड होते हैं और ऐसे कुछ नाइट विजन वाले भी होते हैं स्पेशली डिज़ाइन। तो ऐसे बहुत सारे CCTV camera आते हैं। तो आपने ये चीज़ भी ऑब्जर्व की रहेगी कि CCTV camera की जो फुटेज है वो बहुत ख़राब होती है, कभी-कभी वो आदमी को पहचानना भी मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा उसकी audio भी कभी-कभी नहीं आती है, यानी ऑलमोस्ट आती ही नहीं है। तो सबसे पहले बात करेंगे CCTV camera जो होते हैं वो कौन से क्वालिटी का यानी कौन से टाइप का वीडियो रिकॉर्ड करता है। तो दोस्तों CCTV camera जो होता है वो ऐसे अपने मोबाइल फ़ोन की तरह या फिर प्रोफेशनल कैमरा की तरह नहीं होता है कि जो ज़्यादा मेगापिक्सल का रहेगा और एकदम एचडी वीडियो रिकॉर्ड करेगा, क्योंकि दोस्तों CCTV camera जो होता है वो जो वीडियो रिकॉर्डिंग करता है वो सारी कहीं ना कहीं स्टोर होती रहती है, क्लाउड में स्टोर होती है या फिर हार्ड डिस्क में स्टोर होती है। और अगर आप इमेजिन करो कि अगर ये Video Quality अगर रहेगी एच डी क्वालिटी की या फिर फुल एच डी क्वालिटी की रहेगी या फिर M P three, M P four quality की भी रहेगी, तो इसे स्टोर करने के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो स्पेस लगेगी। यानी आपने देखा होगा एच डी वीडियो हम मोबाइल से भी रिकॉर्ड करते हैं तो वो रहते हैं कुछ पाँच सौ पाँच सौ एम बी के या फिर एक एक जी बी की। तो आप इमेजिन करो CCTV camera जो कि 24 घंटे चालू रहता है, आपने देखा होगा ए टी एम में देखा होगा या फिर कहीं पे भी बिल्डिंग में देखा होगा, सिक्योरिटी ऑफिस में देखा होगा, ये जो CCTV Cameras है इनको 24 घंटे चालू रखना पड़ता है। और ये सारी फुटेज अगर रिकॉर्ड करते रहेंगे दोस्तों तो इसके लिए बहुत ज़्यादा हार्ड डिस्क का स्पेस लगेगा और ये फिजिकली पॉसिबल नहीं है दोस्तों। तो इसके लिए क्या होता है कि जो भी वीडियो रिकॉर्ड होता है वो कॉम्प्रेस होता है, यानी वो उसको जो है उसका जो स्पेस है वो कम किया जाता है। यानी मान लो अगर एच डी वीडियो है कुछ एक जी बी का, तो ये CCTV वीडियो जो होता है वो लगभग तीस चालीस एम बी का ही हो जाता है और इसमें पूरी फुटेज रिकॉर्ड होती है। लेकिन ये फुटेज इतनी लो क्वालिटी की नहीं रहती है कि जो भी कोई भी थीफ रहेगा यानी चोर रहेगा वो पहचान में नहीं आएगा, ऐसा नहीं रहता है दोस्तों। क्योंकि जब भी ये बाद में ये भी फुटेज जो वीडियो रिकॉर्डिंग होती है जब देखी जाती है तो इसके साथ एडिटिंग हो सकती है, इसको जूम किया जा सकता है ताकि जो भी चोर रहेगा उसे पहचान में आ, आ, आ जा सके। इसके अलावा आपने ये चीज़ भी देखी रहेगी कि CCTV camera जो होता है वो audio रिकॉर्ड बहुत कम बार करता है। तो इसके पीछे यही रीज़न है कि CCTV camera जो होते हैं वो कोई भी इनबिल्ट माइक्रोफोन या फिर कोई भी ऐसे माइक के साथ नहीं आते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो भी वो, और आपने ये भी देखा होगा कि CCTV camera ज़्यादातर ऐसे कोने में लगे होते हैं जो कि काफ़ी सा काफ़ी दूरी पे रहते हैं जहाँ पे कोई आदमी जाता भी नहीं है। तो दोस्तों ये जो डिस्टेंस है ऑलमोस्ट रहता है कुछ दस बारह फीट का रहता है और इस डिस्टेंस से कोई भी audio रिकॉर्ड करना बहुत ही मुश्किल है। इसकी वजह से CCTV camera जो होते हैं वो audio quality audio भी रिकॉर्ड नहीं करते हैं, उनकी audio quality भी बहुत पुअर रहती है। लेकिन आज के टेक्नोलॉजी के ज़माने में बात करें तो बहुत सारे ऐसे एडवांस CCTV Cameras आ गए हैं जो हाई क्वालिटी वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, जो audio quality भी देते हैं। कुछ कुछ तो CCTV camera network connected रहते हैं, यानी आप कोई भी दुनिया के एक कोने में बैठे हो और आपका CCTV camera कहीं और लगा है, फिर भी आप उसकी रिकॉर्डिंग देख सकते हो। लेकिन इसके लिए बहुत बड़ा टेक्नोलॉजी इन्वेस्टमेंट लगता है, इसके पीछे काफ़ी सारे सर्वर्स वगैरह लगते हैं और ये बहुत बड़ी चीज़ होती है जो कि होती है ज़्यादातर ऐसे कॉरपोरेट्स में, बैंक्स में और ऐसे बहुत सारे फाइनेंशियल कंपनीज़ में। तो यही सारी चीज़ें दोस्तों अभी आपको अच्छे से पचा पता चल गया होगा कि CCTV camera की जो फुटेज होती है वो इतनी लो क्वालिटी क्यों होती है, इसकी आवाज़ क्यों नहीं आती है और इसके पीछे यही रीज़न है। तो दोस्तों ये सारे रीज़न आप अच्छे से याद करके रखो, क्योंकि हो सकता है कोई भी आपको इंटरव्यू में एग्जाम क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर किया है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके टेक्नोलॉजी से लेके हेल्थ तक और जीके से लेके करंट अफेयर्स तक बहुत सारी जानकारी देख सकते हो। हमारा प्लेलिस्ट एक पूरा ज्ञान का भंडार है और यहाँ पे आपको कोई ना कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिल जाएगी, तो हमारा प्लेलिस्ट एक बार ज़रूर चेक कर लेना। और दोस्तों हमारे videos रेगुलरली देखते रहो, हमारे videos को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल से। तो ये वीडियो में बस इतना ही था, जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।